Hello everyone, I am Aarti, welcome to my YouTube channel Aarti English classes. अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Please do share and like the video. तो जैसे कि आपको पता ही है कि हमारी प्रपोजिशन की पूरी सीरीज स्टार्ट है, जिसमें मैं ऑलरेडी थ्री Prepositions कवर कर चुकी हूँ, that is on, over and above. And today we are going to cover the three most important prepositions in, into and inside. देखिए, इन तीनों का यूज़ हिंदी में एक ही सेंस में यूज़ होता है। मीन्स तीनों का जो मीनिंग होता है in, into and inside का, वो होता है हिंदी में में एंड के अंदर। ठीक है, तो अब यहाँ पे लर्नर्स के माइंड में ये कंफ्यूजन बन जाता है कि जब तीनों का मीनिंग में है तो कहाँ पे इनका अलग अलग केसेस में यूज़ होगा एंड क्या करेक्ट यूज़ होगा, कैसे वो मिस्टेक करने से बच सकते हैं। तो अगर आपको भी यही जानना है और मिस्टेक करने से बचना चाहते हैं तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिएगा, तो ये सारा का सारा कंफ्यूजन आज आपका दूर हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो।
तो सबसे पहले हम कवर करते हैं इनको, राइट। सबसे पहले हम कवर कर लेते हैं इनको। तो देखिए, इनके तो इतने सारे यूजेस होते हैं, हम सुबह से लेकर शाम तक अपनी लाइफ में बहुत सारे यूजेस करते हैं। अगर आप एक स्टूडेंट हो और टीचर से आपको पूछना हो क्लास के अंदर जाने के लिए, तो एक छोटा सा सेंटेंस है, सभी जानते हैं, मे आई कम इन, है ना, तो इन का यूज होता है। He is in the room, the water is in the glass. तो there are so many uses of in. कुछ तो इतने फैमिलियर है हम लोगों से कि हम सोचते भी नहीं और वहां पे इन का यूज कर देते हैं। तो देखिए, सबसे पहला जो इनका यूज है वो होता है किसी पर्टिकुलर प्लेस पर किसी पर्सन या फिर थिंग की पोजीशन को दिखाने के लिए कि कोई पर्सन किसी पर्टिकुलर प्लेस पर है। अब देखिए, यहाँ पे इस बात को ध्यान रखिएगा, जब हम इनटू करेंगे एंड inside करेंगे, ये क्योंकि मे का ही सेंस देते हैं, कहाँ पे दोनों में तीनों में डिफरेंस होता है वो समझने की बहुत बड़ी जरूरत है, वो ध्यान से समझिएगा आप। देखिए, इनका यूज कहाँ पे होता है, इनका यूज होता है जैसे तो मैं तो मैंने बता ही दिया, एक ऐसे प्लेस, एक ऐसे ऑब्जेक्ट के अंदर होने की बात को जहां पे कोई चीज या कोई पर्सन किसी चीज के अंदर होता है। ठीक है, जैसे कि he is in the room, वह रूम के अंदर है। लेकिन आप यहाँ पे ये भी समझिएगा कि इन अगर यूज हो रहा है तो जिस चीज के अंदर होने की बात है वो एक साइड से ओपन होनी चाहिए। जैसे अब रूम की बात है, अब बताइए क्या रूम चारों ओर से बंद होता है? नहीं, रूम केवल थ्री साइड से बंद होता है एंड एक गेट होता है जो ओपन भी रह सकता है या फिर उसको बंद भी किया जा सकता है, बट वो टोटली क्लोज नहीं होता। ये मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि जब हम inside करेंगे तो हमें इसकी बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट पड़ेगी दोनों के डिफरेंस को समझने के लिए। तो इस बात को आप समझ लीजिए, एक ऐसी जगह है जो चारों साइड से बंद नहीं है, जो एक साइड से ओपन है, मे बी थ्री साइड से वो कवर होती है, तो तब हम यूज करते हैं इनका। जैसे he is in the room, ठीक है, वह कमरे में है।
The shoes are in the box. अब the shoes are inside the box भी हम यूज कर सकते हैं। वो कब मैं आपको बताऊंगी, जब मैं inside का यूज आपको बताऊंगी तब मैं आपको बताऊंगी कि कब हमें inside बोलना है और कब हमें इन बोलना है। लेकिन अभी आप बस इनका यूज समझ लीजिए कि अगर मैंने कहा कि शूज बॉक्स के अंदर है, the shoes are in the box, ठीक है। मैंने बोला गिलास में पानी है, the water या there is water in the glass. अब गिलास देखिए, गिलास थ्री साइड से क्लोज है एंड ऊपर की साइड से वो ओपन है, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि the water is in the glass, right. तो इस तरीके से हम इनका यूज मे को शो करने के लिए करते हैं। तो ये प्लेस के लिए यूज होता है जहां पे हम किसी पर्सन को या किसी थिंग को किसी प्लेस पर दिखाते हैं, और वो प्लेस एक जो एरिया होता है वो एक पर्टिकुलर एरिया होना चाहिए। जैसे कि he is in the ground, ground में है तो ग्राउंड में का सेंस आ रहा है। अब देखिए ग्राउंड ऐसा तो नहीं है कि दूर तक ग्राउंड ही ग्राउंड होगा, ग्राउंड का भी एक बाउंड्री होती है, एक पर्टिकुलर एरिया होता है जिसे हम ग्राउंड का नाम देते हैं। उससे बाहर जाती रोड भी आ जाती है, राइट। उसके दूसरी साइड में कुछ और भी हो सकता है, तो इसलिए हम उसे क्या बोलेंगे, फील्ड को भी हम इनका ही यूज करेंगे वहां पे भी, ठीक है। ये एग्जांपल मैंने यहाँ पे बताई थी आपको, the shoes are in the box, books are in the bag. Books कहाँ पे है, बैग के अंदर है। तो ये समझ में आ गया होगा आपको कि जब हम किसी, अ, ऑब्जेक्ट की या फिर किसी पर्सन की पोजीशन को किसी प्लेस पे दिखाते हैं तब हम इनका यूज करते हैं।
तो देखिए, सेकंड जो यूज होता है इनका वो होता है मंथ के साथ में यूज करना। जब भी हम किसी मंथ की बात करते हैं और वहाँ पे हमें मई का यूज़ करना हो, जैसे कि एग्ज़ाम सितंबर में स्टार्ट होंगे, कब स्टार्ट होंगे, सितंबर में। मेरा जन्मदिन अक्टूबर में आता है, ठीक है, वह अप्रैल में यहाँ आएगा। तो इस तरीके से सेंटेंस अगर हम बोलते हैं जिनमें मंथ का यूज़ हुआ हो और मई की सेंस आ रही हो मंथ से पहले, तब हम इनका यूज़ करेंगे। For example, I will go there in October, मैं वहां अक्टूबर में जाऊंगा, ठीक है। The exam will be in September, exam कब होंगे, सितंबर में होंगे। तो देखिए यहाँ भी अक्टूबर, यहाँ पे सितंबर, दोनों ही मंथ्स नेम है। और जब हम इनको, अ, मई की सेंस के सेंटेंस आ रहे हैं हमारे सामने, तो हम इनसे पहले यूज करेंगे इनका। होप ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट देखिए, ईयर के साथ में, जब भी हमें ईयर के बारे में बताना हो कि इस ईयर में ये काम हुआ या फिर ये है, राइट, तो वहां पे भी हम इनका ही यूज करते हैं। जैसे कि वह यहाँ 2006 में आया था, तो ही केम हियर इन 2006, ठीक है। मैं 2012 में वहां था, I was there in 2012, इस तरीके से। तो देखिए example, India got freedom in 1947, India को 1947 में फ्रीडम मिली थी।
He was born in 2006, वह 2006 में बॉर्न हुआ था। किसी भी सिटी के नेम से पहले हम इनका यूज़ करते हैं, लेकिन तब ये जब वहाँ पे किसी पर्सन की पोजीशन को दिखाया जाए, जैसे कि मैं कहूँ कि वह दिल्ली में रहता है तो ही लिव्स इन दिल्ली, ठीक है। परमानेंट स्टे होना चाहिए वो, क्योंकि अगर एक शॉर्ट टाइम का स्टे होता है किसी बड़ी सिटी में, जरूरी नहीं कि हर बार सिटी से पहले इनका ही यूज़ किया जाएगा, लेकिन अगर वहाँ पे स्टे लॉन्ग टाइम के लिए दिखाया गया कि वे वहीं पे ही रहते हैं तब हम इनका यूज़ करेंगे। लेकिन अगर स्टे वहाँ पे शॉर्ट टाइम के लिए दिखाया जाता है तब हम एट का यूज़ करते हैं। For example if I से, मैं अगर मैंने कहा कि मैं दिल्ली में रहती हूँ तो I live in Delhi, ठीक है। मैंने कहा कि मैं दिल्ली में दो दिन रहूँगी, अब यहाँ पे दिल्ली में कितने दिन तक रुकने की बात हो रही है, ओनली टू डेज के लिए, तो I will stay at Delhi for two days. अब यहाँ पे दोनों का डिफरेंस आप देख लीजिए। वैसे जब मैं ऐड कराऊंगी मैं ये डिफरेंस आपको बताऊंगी वहां पर, लेकिन बस ये याद रखिएगा कि जब भी किसी बड़ी सिटी की बात होती है और मे की सेंस वहां पे आती है तो हम किसका यूज करेंगे, इनका यूज करेंगे। लेकिन अगर शॉर्ट टर्म के स्टे की बात होती है तब हम वहां पे इनका यूज नहीं करेंगे। For example he lives in Mumbai, वह मुंबई में रहता है, ठीक है। मैं अगर कहूँ कि वह दिल्ली में रहती है, she lives in Delhi, तो बस इस तरीके से जहाँ पे लॉन्ग टाइम का स्टे दिखाया जाता है या फिर ये बताया जाता है कि कोई पर्सन कहाँ पे रहता है, ठीक है। और लेकिन अगर आप किसी विलेज की बात करते हो कि वह उस किसी गांव का नाम लेकर बोलते हो कि वह उस विलेज में रहता है, तब हम विलेज में इनका यूज़ नहीं करेंगे। सेंस तो वहाँ पे मे की ही आएगी, लेकिन हम वहाँ पे इनका यूज़ नहीं करेंगे। हम किसी भी गाँव का नाम लेके कह सकते हैं he lives at that village, ठीक है। तो वहाँ पे एट का यूज़ होता है, लेकिन बड़े सिटीज़ के नाम से पहले और लॉन्ग टर्म का स्टे वहाँ पे दिखाया जाए तो इनका यूज़ होता है। तो होप ये सारे के सारे और जितने भी इनके यूज़ मैंने आपको बताया वो समझ में आ गए होंगे। अब इनटू का यूज़ कर लेते हैं। तो देखिए अभी मैंने आपको बताया था कि इन जहाँ किसी की पोजीशन ऑलरेडी किसी चीज़ के अंदर होती है, किसी प्लेस के अंदर होती है, तब वहाँ पे हम इन का यूज़ करते हैं। लेकिन यहाँ पे भी इनटू का जो रोल होता है वो भी किसी प्लेस के अंदर, किसी चीज़ के अंदर ही दिखाया जाता है। लेकिन कहाँ पे, जब कोई चीज़ मूवमेंट होती है, ठीक है, मोशन में होती है, जब वो मूवमेंट में होती है। जैसे मैंने कहा, देखिए दोनों के अंतर को समझिए, मैंने कहा कि he is in the room, वह कमरे में, it means वो ऑलरेडी वहां पर है। लेकिन मैंने कहा कि he is going dash room, वह क्या कर रहा है, क्या वह रूम में ऑलरेडी है? नहीं, वो रूम में ऑलरेडी नहीं है, तो वो क्या कर रहा है, वो रूम में जा रहा है। तो रूम में जब वो जा रहा है तो इसका मतलब वो मोशन में है, राइट, एक्टिव है। तो जब किसी चीज के बाहर से अंदर जाने की सेंस आती है वहां पे हम इनटू का यूज करते हैं। He is going into the room, not in the room, he is going into the room. For example Same he is going into the room, वह रूम में जा रहा है, रूम में नहीं है। Next, pour some tea into the cup. अब देखिए क्या होता है कि पोर सम टी, चाय दे दीजिए, डाल दीजिए, किसमें, कप में। तो जब हम टी को कप में डालेंगे तो कैसे डालेंगे, वो बाहर से अंदर की ओर जाएगी, राइट, यानी कि मोशन में जाएगी वो, ऐसा नहीं कि ऑलरेडी। लेकिन अगर मैं कहूँ कि there is tea dash cup, क्या है, चाय कप में है, तो तब हम वहां पे इन का यूज करेंगे। But if I say pour some tea into the cup, तो हम क्या यूज करेंगे, इनटू the cup. क्यों? क्योंकि जो चाय है वो कप के बाहर है और वो बाहर से अंदर की ओर जाएगी, तो मोशन में जाएगी। तो जहां पे भी कोई चीज मोशन में किसी दूसरी चीज के अंदर जाने की बात होती है तब वहां पे इनटू का यूज किया जाता है। जैसे the frog jumped into the pond. अब जंप जब किया फ्रॉग ने, बाहर से अंदर किया होगा ना पॉन्ड के, ऐसा तो नहीं है कि उसने अंदर अंदर ही था। लेकिन अगर मैंने कहा कि the frog is in the pond, frog कहाँ पे है, इन the pond है, तो तब हम इनका यूज करेंगे। लेकिन अगर वो बाहर से जंप करके अंदर जा रहा है तब हम यूज करेंगे the frog jump into the pond. बस यही अंतर है इन में एंड इनटू में। तो याद रखिएगा, जब कोई चीज या कोई पर्सन किसी पर्टिकुलर प्लेस के अंदर ऑलरेडी है तो वहां पे हम इनका यूज करेंगे। लेकिन जब वो किसी प्लेस के अंदर जाता है, किसी पर्टिकुलर एरिया के अंदर जाता है और वो भी मूवमेंट में होता है, बाहर से अंदर की ओर जाने की सेंस आती है, तब हम यूज करते हैं इनटू का, राइट। तो I think आपको समझ में आ गया होगा। अब आप अच्छे से समझ सकते हो। अगर मैं कहूँ कि the principal is in the class, principal class में है, तो इसका मतलब वो ऑलरेडी वहां पर है। But if I say the principal is going into the class, वे जा रहे हैं, यानी कि वे अभी गए नहीं है बट वो क्लास के अंदर जा रहे हैं, मोशन में है और अंदर ही जा रहे हैं, तो वहां पे हम इनटू का यूज करेंगे। तो ये तो हुआ इनटू का फर्स्ट यूज, जहां पे कोई चीज या कोई पर्सन किसी दूसरे एक पर्टिकुलर एरिया में जाने की बात होती है तब एंड वो मोशन में होता है, तब हम लगाते हैं इनटू। अब देखिए दूसरा जो यूज होता है इनटू का, वो होता है जब किसी भी आ, कह सकते हैं कि कोई भी जो ऑब्जेक्ट होता है उसके फेज में चेंज को दिखाना हो, उसके नेचर में चेंज को दिखाना हो, या फिर उसके स्टेट में चेंज को दिखाना हो, तब भी हम यूज करते हैं इनटू का। जैसे पानी, example, the water has change into ice. अब देखिए यहाँ पे जो वाटर था वो लिक्विड में था, अब वो किस में चेंज हो गया, आइस में चेंज हो गया, यानी कि उसका स्टेट चेंज हो गया है, चेंज हो गया उसकी स्टेट। अभी क्या था, लिक्विड थी, अभी क्या हो गया, सॉलिड हो गई है। तो जब हम किसी के नेचर को चेंज होता हुआ दिखाते हैं, जिसमें चेंज होगा उससे पहले इनटू का यूज करेंगे, ठीक है। तो इस एग्जाम्पल से आप I think समझ ही गए होंगे। The water has change into ice, water ice में चेंज हो गया। You turn into corrupt. अब देखिए यहाँ पे कोई पर्सन है और वो कैसा बन गया है, करप्ट बन गया है। अब से पहले वो करप्ट नहीं था, लेकिन अभी वो क्या बन गया है, यानी कि उसका नेचर चेंज हो गया है। मे बी अब से पहले वो करप्ट नहीं था, लेकिन अब वो क्या हो गया है, करप्ट हो गया है। तो इसीलिए यहाँ पे यूज है यू टर्न इनटू करप्ट, यानी कि यहाँ पे नेचर चेंज हुआ, that's the reason यहाँ पे इनटू का यूज हुआ। तो there are so many example we can take from our daily life. इस तरीके से जहाँ पे फेज को चेंज करते हुए दिखाया जाए या फिर नेचर को चेंज होता हुआ दिखाया जाए या फिर स्टेट में चेंज को दिखाया जाए, तब हम यूज़ करते हैं इन टू का। तो और ये इन टू का यूज़ तो आई थिंक आपको समझ में आ ही गया होगा। तो ये बस इन टू के जो इम्पोर्टेंट, अ, कह सकते हैं कि यूजेस थे वो मैंने आपको बता दिए। चलिए अब कर लेते हैं inside. ये एक ऐसे सेंस के साथ में यूज होता है, with the sense when the place and the thing is covered from all side. यानी कि जब हम किसी पर्सन या फिर किसी थिंग के अंदर तो होने की बात करते हैं, लेकिन वो जिस प्लेस के अंदर या वो जिस भी ऑब्जेक्ट के अंदर होता है वो चारों ओर से कवर्ड होता है, है ना। यानी कि अगर मैंने भी आपको बताया था इनका यूज कहाँ पे होता है, जब कोई चीज अंदर तो है लेकिन वो चारों ओर से कवर्ड नहीं है, क्योंकि देखिए रूम है तो रूम एक साइड से ओपन हो सकता है because there is the gate, there is window in the room, right, इस तरीके से। लेकिन जब कोई चीज चारों ओर से कवर्ड है और उसके अंदर होने की बात हो रही है तो तब हम inside का यूज करेंगे। Example, he is inside the room. अब देखिए अगर मैंने कहा he is in the room, इसका मतलब ये है कि गेट खुला हुआ है, चारों साइड से गेट बंद नहीं, it means चारों साइड से रूम बंद नहीं है, तो हम कह सकते हैं he is in the room. But if I say he is inside the room, यानी कि वह कमरे के अंदर है, राइट, inside है वो, इसका मतलब कि बंद है वो, चारों जो ऐसे एरिया के अंदर है जो चारों ओर से बंद है। Next, he will be inside the office. अब देखिए हम inside का यूज एक ऐसी सेंस में भी करते हैं जब किसी चीज के अंदर के अंदर की बात होती है। अब देखिए ऑफिस कहीं पे भी हो सकता है, किसी बिल्डिंग, कोई ऑफिस है, कोई बिल्डिंग है, उसके अंदर एक वर्किंग एरिया है और उस वर्किंग एरिया के अंदर भी क्या है, एक ऑफिस है। या फिर आप स्कूल का एग्जांपल ले लीजिए, अगर मैंने कहूँ कि वह स्कूल में है, he is in the school, मैंने कहा कि वह स्कूल में ऑफिस के अंदर है, तो बात स्कूल में ऑफिस के अंदर की हो रही है, तो तब हम कहें, कहेंगे he is inside the office in the school, क्योंकि वो स्कूल के भी अंदर ऑफिस की बात हो रही है, तो वहाँ ऐसे सेंस के साथ भी हम inside का यूज करते हैं। एक और example, the books are inside the bag. अभी आप कहोगे कि मैम अभी तो आपने कहा था कि the books are in the bag. अब देखिए ध्यान से समझिए दोनों के अंतर को। अगर मैंने कहा inside the bag, तो इसका मतलब है कि जो बैग है वो बंद है, उसकी जो चैन है ना जहां से हम उसको क्लोज एंड ओपन करते हैं वो बंद है, वो बिल्कुल चारों तरफ से बंद है। तो बुक्स अगर बिल्कुल बैग बंद के अंदर है, बैग बंद है और बुक्स उसके अंदर है, अगर हमें बोलना हो कि बुक्स बैग के अंदर है और बैग बंद है, तो हम कहेंगे the books are inside the bag. लेकिन अगर बैग की चैन खुली हुई है और बुक्स की हमें बात करनी है, तब हम कहेंगे the books are in the bag. Difference को समझिए। Next, what is inside the box. अगर देखिए कोई बॉक्स खुला हुआ है, ऊपर से खुला हुआ है, और मैंने कहा कि shoes are in the box, ठीक है, शूज कहाँ पे है, बॉक्स में, क्यों? क्योंकि वो ऊपर से खुला हुआ है। लेकिन if I say what is inside the box, इसका मतलब है कि जो बॉक्स है वो बंद है, हम वो खुला हुआ नहीं है और हम बात कर रहे हैं कि इसके अंदर क्या है, तो तब हम यूज करेंगे inside का।
ठीक है, what is inside the box, box के अंदर क्या है। तो आई थिंक ये अंतर आपको समझ में आ गया होगा कि इन जब जो जिस भी प्लेस की बात होती है, जिस ऑब्जेक्ट की बात होती है, जिस भी चीज़ के अंदर होने की बात होती है, वो चारों तरफ से कवर्ड नहीं होता, बंद नहीं होता, तो तब हम इनका यूज़ करते हैं। लेकिन अगर हम इनकी बात करते हैं, कोई एक ऐसे प्लेस की बात करते हैं जो चारों तरफ से बिल्कुल कवर्ड है, बंद है, तो तब हम वहाँ पे इनका inside का यूज़ करते हैं। होप समझ में आ गया होगा। या फिर जब हम किसी एक चीज़ के अंदर भी अंदर की बात करते हैं, तब हम वहाँ पे inside the use कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा वह किचन में हो सकती है। अब देखिए किचन कहाँ पे होता है, घर के अंदर होता है, तो हम वहां पे भी यूज कर सकते हैं कि she will be inside the kitchen. ठीक है, इस तरीके से इनका यूज होता है। I think ये तीनों यूज, इनका यूज मैंने आपको करा दिया, बता दिया है अच्छे से, इनटू का यूज मैंने आपको बता दिया है एंड inside का यूज भी मैंने आपको बता दिया है। I think ये तीनों समझ में आ गए होंगे आपको। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको समझ में ना आए तो वीडियो को अगेन देख लीजिएगा और अपना ये सारा का सारा कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, stay healthy and keep learning.